नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत इस वक्त राजस्थान से। राजस्थान कांग्रेस में जारी सियासी संकट के बीच एक बहुत बड़ा जो माहौल है वो बनता दिखाई दे रहा है। दरअसल खबरें इस तरह की सामने आई हैं कि अब सचिन पायलट कांग्रेस पार्टी के खिलाफ बगावत पर उतर आए हैं, सोनिया गांधी के खिलाफ बगावत पर उतरते दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर मौजूदा समय जो है वो कांग्रेस में सचिन पायलट का दिखता नजर आ रहा है। सचिन पायलट के पास राजनीतिक शक्ति है, उनके पास विधायकों की संख्या है, उनके पास विधायकों का बड़ा दल है, उनके पास बहुत बड़ी शक्ति इस वक्त दिखती नजर आ रही है। मैं बात ashok gehlot की भी करूंगा। ashok gehlot के पास जनता नहीं है, उनके पास विधायकों की संख्या नहीं है। कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी का विश्वास अब गहलोत से उठता चला जा रहा है। तो यहाँ पर बहुत बड़े हद तक सचिन पायलट के लिए अच्छे दिन की शुरुआत हो रही है। आने वाला समय सचिन पायलट के लिए बेहद बेहतर है, क्योंकि सचिन पायलट पहले अपनी राजनीतिक शक्ति दिखा चुके हैं। सचिन पायलट पर जनता विश्वास कर रही है और यही वजह है कि सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाने की बात कही जा रही है। जाहिर सी बात है, कांग्रेस पार्टी में इतने लंबे अरसे से जुड़े सचिन पायलट को अब तो मुख्यमंत्री बनना ही चाहिए। और तो और अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ तो बहुत बड़ी खबर जो है वो हमारे पास आ, सामने आई, जिसमें ये देखने को मिल रहा है कि सोनिया गांधी को पहले ही इस बारे में सचिन पायलट ने बता दिया था कि अगर पार्टी में बड़ी जिम्मेदारी नहीं मिली, पार्टी में बड़ा ओहदा नहीं मिला तो वो पार्टी से अलग होंगे। अब समझने वाली बात यह है कि सचिन पायलट का कांग्रेस से अलग होना राजस्थान में कांग्रेस की कैसी स्थिति रहेगी और कितना फर्क पड़ेगा। दरअसल सचिन पायलट के पास पूरा दल बल है, विधायकों की बड़ी संख्या है, पार्टी से अलग होते हैं, नई पार्टी में जाएंगे तो राजस्थान में कांग्रेस की सरकार गिर जाएगी और कांग्रेस की सरकार गिरना यानी कि चुनाव से पहले कांग्रेस पार्टी को झटका लगना। कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी ये नहीं चाहेंगी कि राजस्थान में कांग्रेस की सरकार गिरे, इसलिए सोनिया गांधी अब बड़े हद तक गहलोत को पीछे करते हुए सचिन पायलट की तरफ मौका दे, देने की बात कही जा रही है। हालांकि कुछ समय पहले खबरें भी इस तरह की सामने आई थी कि राजस्थान में जो विधानसभा चुनाव होंगे उससे पहले मुख्यमंत्री के नया चेहरा घोषित किया जाएगा। जाहिर सी बात है, राजस्थान में इतना कोई बड़ा नेता नहीं है जो मुख्यमंत्री बनने के लायक हो। कांग्रेस पार्टी में यहाँ पर सचिन पायलट का दबदबा है, तो सचिन पायलट पर मौका दिया जा सकता है। सचिन पायलट को एक राज्य की जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है। सचिन पायलट को अगर मुख्यमंत्री बनाया जाएगा, इसका फर्क आने वाले समय के चुनावों पर देखता नजर आएगा। हालांकि इन सब के बीच में अगर मैं बात कर लेता हूं तो सचिन पायलट ने यह तो साबित कर दिया कि वो जनता के दिलों में राज करते हैं और जनता पूरा विश्वास सचिन पायलट पर कमती है, का पूरा विश्वास करती है। दरअसल ऐसा बहुत कम देखा जाता है कि किसी राजनीतिक पार्टी के नेता पर इतना विश्वास होना जनता का। दरअसल सचिन पायलट ने हर वक्त जनता का साथ दिया है। सचिन पायलट हर वक्त जनता के साथ खड़े रहे, उनकी समस्याओं को दूर करने का काम किया है और जो जो परेशानियां जनता को आई हैं सचिन पायलट ने उन तमाम दिक्कतों को दूर किया। और यही वजह है कि जनता ने देखा कि हमारा नेता सचिन पायलट है। सचिन पायलट पर जो है बहुत बड़ा जो है दांव अब जनता ने भी खेला है। जनता कह रही है कि सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाया जाना चाहिए। हालांकि कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी का मन यही है, राहुल priyanka gandhi का भी मन यही है। लेकिन अगर मैं बात करूं उत्तर प्रदेश में अगले साल विधानसभा चुनाव होने वाले, दरअसल उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव जीतना भी priyanka gandhi के लिए बहुत जरूरी है। और यहां पर अगर देखा जाए तो राजस्थान में अगर जिम्मेदारी सचिन पायलट को नहीं दी जाती है तो उत्तर प्रदेश में दी जाएगी। उत्तर प्रदेश में एक बड़ा पद दिया जाएगा। वो क्यों दिया जाएगा, दरअसल इसकी भी वजह है। अगर मैं बात करूं पश्चिमी उत्तर प्रदेश की, वो पूरा जाट लैंड है और जाहिर सी बात है सचिन पायलट गुर्जर समुदायों से आते हैं और गुर्जरों में बहुत अच्छी पकड़ सचिन पायलट की है। जैसे राजस्थान में बात करें तो यहाँ पर सचिन पायलट अगर उत्तर प्रदेश आते हैं तो पूरा फोकस पश्चिमी उत्तर प्रदेश पर रहेगा जो कि जाटलैंड है। यहाँ पर सचिन पायलट के साथ अगर ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश की जनता जुड़ती है तो कांग्रेस को बहुत बड़ा फायदा मिलेगा। तो यहाँ पर इस वक्त कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी बहुत सोच समझकर काम कर रही हैं। सचिन पायलट की लोकप्रियता केवल राजस्थान तक सीमित नहीं है बल्कि पूरे देश में है और पूरे देश की जनता सचिन पायलट को सुनने आती है, उनकी बातों को मानती भी है और यही बात है कि जनता विश्वास भी करती है। तो जाहिर सी बात है उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव से पहले कुछ बड़ी जिम्मेदारी अगर उत्तर प्रदेश में सचिन पायलट को दी जाएगी तो इसका भी बहुत बड़ा रोल देखा जाएगा। तो यहाँ पर सचिन पायलट अभी शांत है, सचिन पायलट चीजों को समझ रहे हैं, सचिन पायलट ये देख रहे हैं कि पार्टी आलाकमान का फैसला क्या होगा। हालांकि गहलोत को भी दरकिनार नहीं किया जा सकता, पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, गांधी परिवार के करीबी हैं। तो यहाँ पर बहुत सोच समझकर काम किया जा रहा है ताकि स्थितियां ठीक रहे और हालात भी ठीक दिखते नजर आए। इन सब के बीच में अगर मैं बात कर लेता हूं तो मौजूदा समय ये बताता है कि सचिन पायलट के लिए अब दिन अच्छा होता नजर आ रहा है। सचिन पायलट का वक्त अच्छा शुरू हो रहा है क्योंकि कांग्रेस पार्टी में युवाओं को मौका दिया जा रहा है, तो जाहिर सी बात है आने वाले समय में सचिन पायलट को भी मौका दिया जाएगा। और सचिन पायलट पर दांव खेलना, सचिन पायलट को बड़ी जिम्मेदारी देना, ये बताता है कि सचिन पायलट जैसे नेताओं को जिम्मेदारी देकर कांग्रेस बहुत बड़े हद तक अपना काम कर सकती है। तो यहाँ पर मौका देखा जा रहा है, यहाँ पर स्थितियां दिखती नजर आ रही है और तो और आने वाले समय में सचिन पायलट कांग्रेस में बहुत बड़ी जिम्मेदारी निभा सकते हैं। हालांकि कांग्रेस में अध्यक्ष पद को लेकर भी काफी समय से चर्चाएं देखी जा रही है, तो यहां पर अभी कुछ भी हो सकता है, लेकिन सचिन पायलट बहुत सब्र के साथ काम ले रहे हैं, बहुत ही धैर्य के साथ काम ले रहे हैं। उन्हें पता है कि पार्टी आलाकमान उन्हें लेकर बड़ा फैसला जरूर करेगी और पार्टी आलाकमान पर भरोसा है, इसीलिए यही भरोसा अब आगे बढ़ता जा रहा है। राहुल priyanka gandhi का झुकाव भी अचानक सचिन पायलट की तरफ होना, ये भी सियासी संकेत का इशारा है। तो यहाँ पर सचिन पायलट गहलोत से आगे निकल चुके हैं। सचिन पायलट जो हैं वो बहुत बड़ी अगर जिम्मेदारी निभाएंगे तो जाहिर सी बात है युवाओं पर बहुत बड़ा फोकस जाएगा, युवा भी सचिन पायलट की तरफ दिखते नजर आएंगे। और खास तौर पर बीजेपी के वो तमाम नेता जो ये बात करते चले आ रहे थे कि कांग्रेस पार्टी गांधी पर, गांधी कांग्रेस पार्टी जो है वो परिवारवाद की राजनीति करती है, वो पार्टी में वरिष्ठ नेताओं को जिम्मेदारी देती है, तो उन सभी नेताओं के मुंह पे ताला भी लग जाएगा। तो यहाँ पर बहुत बड़े हद तक काम किया जा रहा है। आने वाले समय में बहुत बड़ी जिम्मेदारियां निभानी है सचिन पायलट को, इसके लिए तैयार किया भी जा रहा है। पार्टी में बहुत बड़े हद तक नेताओं को जिम्मेदारियां भी दी जाएंगी। तो जाहिर सी बात है चुनाव से पहले कई बड़े फेरबदल होंगे। फेरबदल होने से सचिन पायलट के लिए अच्छा वक्त दिखता नजर आएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।